मित्रों, आजकल चर्चा में हमारे पंडित धीरेन्द्र शास्त्री जी हैं। हालांकि इसके लिए आ, किसको जिम्मेदार माने, समाज को जिम्मेदार माने या सरकार को जिम्मेदार माने, ये बात मुझे नहीं समझ में आ रही है। लोग उनके ऊपर ये सवाल खड़ा कर रहे हैं। स्पेशली मैं श्याम मानव जी की तरफ थोड़ा सा इशारा करना चाहूँगा, महाराष्ट्र के रहने वाले हैं और इनके बारे में आप लोग जाके गूगल से सर्च कर सकते हैं कि इन्होंने क्या किया है ना, समाज में एक तरीके से कह सकते हैं कि जाति धर्म से परे या एक इन्होंने समिति बनाई है जो जो किसी धर्म का सपोर्ट नहीं करते और जो भी गतिविधियां होती हैं धार्मिक रूप से उसमें अपने अपने ये विचार प्रकट करते हैं। तो मित्रों, मैं बता दूं आपसे कि आज अगर किसी भी इंसान को अगर कोई दिव्य शक्ति प्राप्त है, अगर वो उसने आ, किसी धर्म को लेकर के, मैं किसी यहाँ व्यक्तिगत धर्म की बात नहीं कर रहा हूँ, अगर उसके पास कोई शक्ति प्राप्त है तो उस पर प्रश्न चिन्ह खड़ा करना कहाँ तक सही है। और हालांकि ये भारत में पहली बार नहीं हुआ है, आप बता दो इसके पहले भी बहुत सारे लोग हुए हैं, चंद्रा स्वामी जी हुए हैं और भी ऐसे बहुत सारे लोग हुए हैं जिनकी बातें सत्य हुआ करती थी। इवन प्रधानमंत्री जी भी, बता दूं मैं आपसे, आप अगर जाके गूगल पे चेक करिएगा, चंद्रा स्वामी और वीरेंद्र स्वामी जी ऐसे लोग थे जिनकी बातें प्रधानमंत्री लोग मानते थे। वो अपने टाइम के जो वो पूछते थे कि बताइए भाई मेरे चुनाव में क्या होने वाला, कैसा मेरे साथ होने वाला है। और ये कोई नया नहीं है हमारे बारे में, कोई इंसान अगर कुछ चमत्कार कर रहा है, अगर मैं इसको बात करूँ साइंटिस्ट की भाषा में, तो वो उसको अंधविश्वास कहते हैं। जो अगर हम लोग बात करते हैं अपने ज्ञान के बेसिस पे, अपने धर्म के आधार पे, तो वो चमत्कार होता है। और अगर हम लोग बात करते हैं इसको साइंटिफिक बेसिस पे, तो वो क्या होता है, अपने आप में एक अंधविश्वास होता है। तो मित्रों, कहाँ तक ये सही है, कहाँ तक ये गलत है, इसके बारे में तो हम लोग नहीं कुछ कह सकते, लेकिन हाँ ये जरूर है कि, कि अपने हिंदू धर्म पे, स्पेशली हमारी जो सनातन धर्म है, जो हमारी संस्कृति है, इसी को लेकर के हमेशा प्रश्न चिन्ह क्यों खड़ा होता है, ऐसी कौन सी कमी है, ऐसा क्या हमारे समाज में दिक्कत है, ऐसी कौन सी विचारधारा की कमी है कि जो आए दिन हमारे संस्कृति को लेकर के, हमारी सभ्यता को लेकर के, हमारे सनातन धर्म को लेकर के प्रश्न चिन्ह खड़ा हुए होते हैं। मित्रों <laughs> बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को।